हेलो एवरीवन, कैसे हैं आप सब? चलिए हम लोग फटाफट जो है ईयरली Current Affairs को आगे बढ़ाते हैं और साइंस एंड टेक को करते हैं। साइंस एंड टेक के अंदर सबसे पहला चंद्रयान थ्री। अब आप लोगों के मन में आ रहा होगा चंद्रयान थ्री की बात करेंगे, हम तो बहुत सारे फैक्ट्स जानते हैं इससे रिलेटेड, बट ऐसा नहीं है, कुछ चीज़ों को रिवाइज कीजिए और कुछ नए फैक्ट्स को जानिए। ये 2023 के 14 जुलाई को इसको लॉन्च किया गया था, 14 जुलाई 2023 को लॉन्च किया गया था। और इसको जो लॉन्च किया गया था उसके लिए L V M three M four launch vehicle का यूज किया गया था, इसके द्वारा इसको इसको भेजा गया था। और एल वी एम श्रेणी का एल वी एम थ्री जो है ना, तो एल वी एम थ्री जो है रॉकेट, वो इसका फोर्थ ऑपरेशनल फ्लाइट था, यानी फोर्थ ऑपरेशनल लॉन्च था। और एज यूजुअल आंध्र प्रदेश के श्रीहरिकोटा के जो सेकेंड लॉन्च पैड बना है वहां से इसको छोड़ा गया। अब बात करेंगे इसके वेट की, वजन की, तो टोटल 3895 केजी का इसका वजन था। चंद्रयान तीन के अंदर जो है ना वो बेसिकली तीन कंपोनेंट है। पहला है, आ, पहला है प्रोपोर्शनल, सॉरी, हाँ, प्रोपल्सन। तो प्रोपल्सन जो है, जहां पे प्रणोदक जिसके अंदर फ्यूल होता है, जो उसको थ्रस्ट देता है, जब फ्यूल होगा तभी तो इंजन चलेगा और वहां से ऊपर जाएगा, तो एक वो मॉड्यूल हो गया। दूसरा लैंडर मॉड्यूल था और तीसरा रोवर मॉड्यूल था। तो तीन के अंदर था। अब यहां पर ध्यान रखिएगा कि इसके साथ जो लैंडर मॉड्यूल है उसकी सॉफ्ट लैंडिंग करवाई भारत ने, और ऐसा करवाने वाला भारत फोर्थ कंट्री पूरा, माने भारत जो है दुनिया का चौथा देश बन गया। पहला अमेरिका है, दूसरा रूस, ये रसिया अभी वाला नहीं, यूएसएसआर वाला, यानी सोवियत संघ रूस वाला, फिर चीन और चौथा इंडिया, चौथा इंडिया। अब एक फैक्ट और है, आपको पता है कि ये जो विक्रम लैंडर है ये जिस जगह पे उतरा था उसका नाम शिव शक्ति रखा गया था, वो तो ठीक है आपको याद होगा, उस जगह का नाम शिव शक्ति रखा गया है जहां पे और चंद्रयान तीन का जो ये लैंडर है ये साउथ पोल पे उतरने वाला दुनिया का पहला, यानी चंद्रयान थ्री चंद्रमा का के दक्षिण ध्रुव पे सफलतापूर्वक लैंड करने वाला दुनिया का पहला अंतरिक्ष यान बन गया। तो साउथ पोल पर अभी तक कोई नहीं गया था। और विक्रम लैंडर जहां पे लैंड किया है, सॉफ्ट लैंड किया है, उसको शिव शक्ति जगह का नाम दिया गया है। और ये डेट कब है? इस सॉफ्ट लैंडिंग का डेट है 23 अगस्त। तो अब तो फैक्ट याद हो गया होगा हम क्या कहना चाह रहे हैं। ये 23 अगस्त ही है जिस तारीख को नेशनल स्पेस डे मनाया जाएगा, यानी अब हर साल नेशनल स्पेस डे मनाया जाएगा।
अब विक्रम लैंडर जैसे ही नीचे उतरा, वहीं से उनके अंदर जो भी उसमें रोवर लगा हुआ था, अब रोवर ने क्या किया, लैंडर और रोवर के द्वारा अलग-अलग रिसर्च करना शुरू कर दिया गया। उनके पास अलग-अलग डिवाइसेस लगे थे, जैसे एल आई बी एस, इसको कहते हैं लेजर इंड्यूस ब्रेकडाउन स्पेक्ट्रोस्कोप। अब इसके द्वारा साउथ पोल के पास जो मॉलिक्यूलर स्ट्रक्चर है चंद्रमा का, उसको इन्होंने मेजर किया और इन्होंने बोला कि सल्फर है वहां पे। तो aluminium, calcium, chromium, iron, titanium, sulphur, इन सब के बारे में इन्होंने पता लगाया। इसके अलावा इसमें एक और चीज़ लगी हुई थी ए पी एक्स एस, तो इसके कारण भी अल्फा पार्टिकल एक्सरे, तो इसके द्वारा सल्फर को इन्होंने वेरीफाई कर दिया कि नहीं सल्फर यहाँ पे अच्छे खासा मात्रा में है। फिर रंभा लगा हुआ है, R A M B H, Rambha लगा हुआ है, radio anatomy of moon bound hyper sensitive ionosphere and atmosphere. तो ये रंभा, तो रंभा के द्वारा प्लाज्मा का जो वातावरण है चंद्रमा का, उसको लेकर इन्होंने रिसर्च किया है। तो अलग-अलग तरह के रिसर्च यहाँ पे किए गए हैं, ठीक है, अलग-अलग। और यहाँ पे इसरो के द्वारा एक JAXA, Japan aerospace explorer agency के साथ ज्वाइंट रूप से इन्होंने एल यू पी ई एक्स, ये देखिए, ठीक है। अब ये क्या करेंगे, मतलब इसरो के द्वारा अब क्या किया जाएगा, इसरो अंतरिक्ष मिशन के तहत जाक्सा यानी जापान के साथ संयुक्त रूप से ल्यूपेक्स यानी लूनर पोलर एक्सप्लोरेशन मिशन का संचालन करेगा आगे जाके, क्योंकि ये बड़ा खुश है कि हमारा सब काम बड़ा अच्छे से हो रहा है, ठीक है। तो इसरो की उपलब्धि कम नहीं है। अब यहाँ पर एक और फैक्ट है कि जब चंद्रयान टू गया था तो चंद्रयान टू जिस स्थान पे अपना एविडेंस छोड़ा, क्योंकि वो तो पूरी तरह से सक्सेस हुआ नहीं, तो जहां एविडेंस छोड़ा उस जगह का नाम तिरंगा होगा, ठीक है, उस जगह का नाम तिरंगा होगा। तो इतना काफी है चंद्रयान से। तो यहाँ पे याद क्या क्या आप रखेंगे, 23 अगस्त जब सॉफ्ट लैंडिंग हुई थी, राष्ट्रीय अंतरिक्ष मिशन, शिव शक्ति किसका नाम दिया गया है, जिस स्थान पे पहला सॉफ्ट लैंडिंग हुआ है। इसके बाद चंद्रमा तिरंगा किसका नाम है, जब चंद्रमा टू ने जहां अपनी उपस्थिति दर्ज करवाई थी, तो वो क्या है, वो तिरंगा उसका नाम है। तो इतना काफी है। और 14 जुलाई 2023 को भेजा गया था। बहुत सारे सल्फर, कैल्शियम, आयरन, इन सबको लेकर इन्होंने जस्टिफाई किया है कि नहीं ये सारी चीजें वहां पे है। हम लोग चलते हैं आगे। ओके, ये सब बचा था ना, चलो ठीक, ये ये लैंडर है। इस तरह से इन्होंने इस तरह से सॉफ्ट लैंडिंग की थी, आप लोगों ने देखा होगा टीवी पे बैठ के।
P S L V fifty six, ये जो P S L V fifty six है, ये सिर्फ 56 ही नहीं है, एक्चुअली इसके साथ आगे का नाम जो जुड़ा जुड़ा हुआ है D S S A R. इस मिशन का नाम है P S L V fifty six या D S S A R. D S S A R क्यों कहा गया? D S S A R इसलिए कहा गया है क्योंकि अभी P S L V C fifty six के द्वारा टोटल सात सैटेलाइट को लॉन्च किया गया। उसमें जो मेन सैटेलाइट था वो D S S A R था, और सातों के सात सैटेलाइट किसके हैं भैया? सिंगापुर के। सातों के सातों सैटेलाइट सिंगापुर के हैं। तो सिंगापुर के लिए ये पूरी तरह से डेडिकेटेड उड़ान थी। किसकी उड़ान थी dedicated? New Space India Limited, ISRO का ही एक ब्रांच है जो कॉमर्शियल मिशन को लॉन्च करता है, तो उसके अंदर इसको भेजा गया था। तो टोटल सात सैटेलाइट थे, और आपको पता है पीएसएलवी अब फ्लॉप नहीं करता, तो पीएसएलवी फ्लॉप नहीं हुआ, सक्सेसफुल इसको लॉन्च कर दिया गया। पीएसएलवी सी फिफ्टी सेवन, ये पीएसएलवी जो सी फिफ्टी सेवन है, सी फिफ्टी सेवन याद रखिएगा, इसका नाम है Aditya L one mission, Aditya L one mission, ठीक है। अब आदित्य की अगर बात की गई है तो आदित्य का मतलब होता है सन, सूरज, और ये पीएसएलवी है तो पोलर सैटेलाइट लॉन्च व्हीकल है, और इससे आदित्य एल वन को लॉन्च किया गया है। ये एल वन का कोई मतलब है, अभी हम लोग देखेंगे। इसको भी श्रीहरिकोटा सतीश धवन अंतरिक्ष केंद्र से लॉन्च किया गया है। तो Aditya L one, L one actually क्या है? एल वन जो है एक पोजीशन है, एल वन एक पोजीशन है जो सूरज और पृथ्वी के बीच में है। आपको पता है सन के बीच में भी, सन, सन का भी अपना ग्रेविटेशन फोर्स है, पृथ्वी का भी अपना ग्रेविटेशन फोर्स है, जहां रहेंगे वहीं पे उसी के अंदर में रहना पड़ेगा। तो एल वन क्या होता है? एल वन का फुल फॉर्म होता है लैग्रेंज बिंदु, Lagrange point, Lagrange point. Italian French mathematician जिनका नाम था Joseph Louis Lagrange, Joseph Louis Lagrange जो इटालियन फ्रेंच मैथमेटिशियन थे, उनके नाम पे इसको रखा गया है। ये क्या होता है? जब जहां पे दो बड़े पिंड, इसको समझिए, उनका ज्वाइंट ग्रेविटेशन फोर्स, अब यहां पे इसका भी फोर्स लग रहा है ग्रेविटेशन, इसका भी लग रहा है, देख रहे हैं ना, दोनों का ज्वाइंट ग्रेविटेशन फोर्स जब किसी पे लगता है तो जो छोटा पिंड होता है, जैसे स्पेसक्राफ्ट टाइप की जो चीजें होती है, वो इनके साथ मूव करने के लिए, माने गति करने के लिए इनको स्पेशल सेंट्रीपिटल फोर्स का जो है वो बराबर हो जाता है। अब इससे होता ये है कि ये स्टेबल रह जाता है, यहाँ से भी फोर्स लग रहा है, यहाँ से भी फोर्स लग रहा है, तो अब ये स्थिर हो जाएगा और संतुलन हो जाएगा, संतुलित हो जाएगा। और इसको दोनों में से किसी के ग्रेविटेशन से जूझना नहीं है, आराम से पड़ा रह जाएगा, ठीक है। अब ये यहीं पर पड़ा रह गया, तो यहाँ पे दोनों का चूंकि दोनों की जो ग्रेविटेशन फोर्स यहाँ पे लग रही है, तो दोनों की ग्रेविटेशन फोर्स का जो पॉइंट है वो ऐसा पॉइंट यहाँ पे बनता है जिससे इसको कोई डिस्टर्बेंस नहीं मिलती, इवन इसको स्टेबल होने में आसानी होता है। तो यहाँ पे अगर हम किसी को स्थिर कर दें, डाल दें, तो वो स्थिर हो जाएगा, इसको किसी भी तरह के ग्रेविटेशन से जूझना नहीं पड़ेगा। और ऐसे टोटल फाइव पॉइंट बनाए गए हैं, एल वन, एल टू, ऐसे करके एल फाइव तक पाँच पॉइंट है। तो एल वन जो है सूरज और पृथ्वी के बीच में, तो इसी तरह से आगे आगे इसके अलग अलग पेलोड, अलग अलग जो है सैटेलाइट लॉन्च बनाया गया है। अब आपको समझ में आ गया यहाँ पे एल वन क्या है, तो एल वन समझ में आ जाएगा तो दिमाग नहीं खराब होगा, दिमाग सही रहेगा कि नहीं, चलो ठीक है। अब देखिए कि जो एल वन है ये क्या क्या करेगा, एल वन करेगा क्या, इसको देखो। अच्छा, इसमें एक और फैक्ट याद रखना है, एल वन जो हमारा है वो पहला सोलर मिशन है। एल वन यानी आदित्य एल वन हमारा पहला सोलर मिशन है, P S L V C fifty seven के द्वारा इसको लॉन्च किया गया था। अब ये जो एल वन है, ये एल वन में जो करेगा क्या, तो ये जो होलो है ना इसका, इसको होलो कहते हैं ना, ये आभा मंडल जिसको कहते हैं, प्रभा मंडल कहते हैं। तो ये पहला एल वन है जो चारों ओर जो होलो है उसके स्थापित, उसके वहां पर स्थापित किया गया है। तो ये ना सूरज के नजदीक जाएगा, ये सूरज पे लैंड भी नहीं करना है क्योंकि कर ही नहीं सकता, और ना ही उसके बहुत नजदीक जाएगा। तो एल वन पॉइंट पे रह के ये होलो का पूरा स्टडी करेगा, ये होलो का स्टडी करेगा। और ये वो पर्टिकुलर पॉइंट है जहां पे कभी कोई सूर्य ग्रहण नहीं होगा, यानी सूर्य ग्रहण का इंपैक्ट यहां से नहीं दिखेगा, इसको हमेशा सन दिखता रहेगा और होलो दिखता रहेगा। इसमें टोटल सात अलग-अलग तरह के पेलोड लगाए गए हैं, जिसके कारण ये दिन या रात दोनों ही टाइम में काम करेगा। तो क्लियर इतना? चलिए आगे चलते हैं। लूना 25, लूना 25, लूना 25 किसका मिशन है सबसे पहले? तो याद रखिएगा रूसी मिशन है। लूना आपको याद होगा अगर, तो याद रखना लूना लूना ट्वेंटी फाइव जो है, लूना 24 के बाद, देखो लूना 24 के बाद ये लूना 25 लॉन्च हुआ है। लूना 24 कब लॉन्च हुआ था याद है डेट? 1976 में, ठीक है, 1976 में लूना 24 लॉन्च हुआ था और अभी लूना 25 यानी टोटल 47 सैंतालीस सालों के बाद। जब इनके पास ऐसी टेक्नोलॉजी पहले से है, इतना टाइम क्यों लगा? कई सारे डाउट्स इसको लेकर उभर के आता है। खैर, तो रूसी स्पेस एजेंसी जिसका हमने कई बार जिक्र किया है, रॉसकॉस्मोस, इसके द्वारा इसको लॉन्च किया गया है। और ये कहाँ उतरा है भाई?
लूना 25 कहाँ उतरा है? तो ये जो चाँद है जो दिख रहा है आपको, उस चाँद के साउथ पोल पर, दक्षिणी ध्रुव पर, जिसका नाम है, नाम सुन लीजिए, नाम है बोगोस्लावस्की क्रेटर। तो ये जो लूना 25 है, बोगुस्लावास्की क्रेटर साउथ पोल पर है चाँद के, वहाँ उतारा गया है। लेकिन वहाँ सॉरी वहाँ पे उतारा जाना था, लेकिन ये मिशन फ्लॉप कर गया क्योंकि ये ठीक से रॉसकोस्मोस के कांटेक्ट में रहा नहीं और बाद में टकरा कर टूट कर समाप्त हो गया। तो ये मिशन इनका फ्लॉप कर गया। एक तो इतने साल के बाद भेजा भी और वो भी फ्लॉप कर गया। उसके बाद विक्रम वन की बात कर लेते हैं। विक्रम वन के साथ फैक्ट ये है कि Vikram one Skyroot Aerospace private limited ने इसको लॉन्च किया, स्काई रूट ने। अब विक्रम वन के साथ फैक्ट ये है कि विक्रम वन जो लॉन्च हुआ रॉकेट, ये हमारा पहला कमर्शियल रॉकेट रॉकेट है, सॉरी पहला कमर्शियल रॉकेट है। अब ये जो पहला कमर्शियल रॉकेट है, ये 480 केजी तक के वेट को 500 किलोमीटर, 500 किलोमीटर को कहते हैं लो इंक्लाइनेशन ऑर्बिट, यानी निम्न ऊंचाई वाली कक्षा। लो इंक्लाइनेशन ऑर्बिट, निम्न ऊंचाई वाली कक्षा, उसमें 480 तक के पेलोड को ये 500 किलोमीटर तक स्थापित कर सकता है। पूरी तरह से कार्बन फाइबर से बना हुआ थ्री प्रिंटेड लिक्विड इंजन पे काम करता है। और विक्रम वन को इसके पहले विक्रम, इसके पहले इसने जो लॉन्च किया था उसका नाम था Vikram S, V S, Vikram S. तो इसको ऑलरेडी सक्सेसफुली सक्सेसफुली लॉन्च कर दिया गया है और ये विक्रम उसी का एडवांस वर्जन विक्रम वन है। इसमें एक और है, हम लोग देख लेते हैं जो हमने अभी इसके अंदर डाला नहीं था, वो ये था कि इसरो के द्वारा एक, देख लीजिए, इसरो के द्वारा एक नभ मित्र करके डिवाइस बनाया गया है, ठीक है, नभ मित्र करके एक डिवाइस बनाया गया है। ये नभ मित्र जो है एक तरह से इनोवेटिव सेफ्टी डिवाइस है। अब आपके मन में आएगा इसरो ने बनाया सेफ्टी डिवाइस है किसके लिए है, तो ये सेफ्टी डिवाइस को जो मछली मारने वाली नौका होती है ना, शिप, शिप होता है ना जो मछली समुद्र के अंदर जाके मारता है, उस शिप पे इसको लगाया जाएगा। और केरल स्थित जो नींदकारा है जगह है, वहाँ पे इसको सबसे पहले शिप में लगाया जाएगा। अब ये, ये एक्चुअली काम क्या करेगा, तो आप देखते होंगे कि समुद्र यात्रा जब होती है तो मछुआरों को प्रोटेक्शन, कभी-कभी प्रोटेक्शन की ज़रूरत पड़ जाती है, और नहीं तो वो कई बार बॉर्डर क्रॉस कर जाते हैं, दूसरे एरिया में श्रीलंका चले गए, कहीं चले गए। दूसरा कई बार उनके ऊपर अटैक करते हैं समुद्री लुटेरे, तो उनको फिर मदद नहीं मिल पाती है, तो या कहीं फंस गए जाके किसी कारण से। तो यहाँ पे क्या होगा कि अब ये जो, जो फिशरीज नौकाएँ हैं वो समुद्री अधिकारी के बीच में आराम से बातचीत कर पाएँगे, इसको लेकर इसको डेवलप किया गया है। और इसके कारण जो मत्स्य क्षेत्र है उसको भी पहचान करने में मदद मिलेगी। और इसको डेवलप किसने किया है? तो अहमदाबाद का जो अंतरिक्ष स्पेस एप्लीकेशन सेंटर है, अंतरिक्ष space space application centre Ahmedabad, ISRO का है ना ब्रांच, याद करना है, तो इसरो का ब्रांच है, तो इसके द्वारा इसको डेवलप किया गया है। म्यूरा, म्यूरा कौन है भाई? म्यूरा है, नूर है। तो म्यूरा जो है, म्यूरा वन को लॉन्च किया गया है। किसने लॉन्च किया है? म्यूरा वन को, वन को लॉन्च करने वाला, म्यूरा वन को लॉन्च करने वाला स्पेनिश कंपनी पीएलडी स्पेस है। म्यूरा वन है क्या? म्यूरा वन रीयूजेबल रॉकेट है, रीयूजेबल रॉकेट है, रीयूज किया जा सकता है, बार बार लॉन्च किया जा सकता है। और पूरा का पूरा अभी पूरी जो दुनिया है वो उसी पे काम कर रही है कि अच्छे से अच्छा रीयूजेबल रॉकेट बनाया जाए ताकि बर्बाद भी ना हो और स्पेस पॉल्यूशन भी कम हो। इस मिशन को लॉन्च किया गया, बाद में अटलांटिक महासागर में गिरा दिया गया और सक्सेसफुली ये वापस आ गया। म्यूरा वन का एक कॉमर्शियल एक तरह से उड़ान था। इसको पहले एरियन नाम दिया गया था, इसको पहले एरियन नाम दिया गया था, बाद में इसका नाम बदल के म्यूरा वन कर दिया गया। ये सब ऑर्बिटल रीयूजेबल रॉकेट है और प्राइवेट तौर पे, निजी तौर पे यूरोप में विकसित किया गया है और, और प्राइवेट कंपनी के द्वारा इस तरह से रीयूजेबल रॉकेट यूरोप में, यूरोप का पहला है। तो ये एक फैक्ट है। नूर थ्री, नूर थ्री क्या है? सैटेलाइट है। नूर थ्री एक सैटेलाइट है। अब किसका है यही बात समझना है भाई। देखो, अब जैसे ही ईरान का कोई सैटेलाइट आ गया तो उसके ऊपर जासूसी का आरोप ना लगे, ऐसा हो सकता है। तो एक्चुअली ईरान का ये एक सैन्य उपग्रह है, मिलिट्री सैटेलाइट है नूर थ्री। इसको, आ, इसके पहले नूर वन लॉन्च किया गया 2020 में, नूर टू लॉन्च किया गया 2022 में, और अब फाइनली नूर थ्री को लॉन्च किया गया है। याद रखिएगा, नूर वन पृथ्वी पे वापस गिर चुका है, मतलब वो समाप्त हो चुका है किसी कारण से एक्सीडेंटली, और नूर टू काम कर रहा है। नूर थ्री पे आरोप लग गया कि भैया ये इमेजिंग उपग्रह है, यानी इमेज बना सकता है, इमेजिंग उपग्रह है, फोटो वोटो खींचेगा ऊपर से, लेकिन ये एक जासूसी करने वाला सैनिक उपग्रह है जिसको लोअर ऑर्बिट में स्थापित किया गया है। तो क्लियर हो गया, ईरान का है, बस इतना काफी है। और एक मिलिट्री और मिलिट्री यूज के लिए इसको लॉन्च किया गया, इमेजिंग सैटेलाइट है। उसके बाद साइके, साइकी, ये साइकी क्या है, किसने लॉन्च किया है साइकी को? साइकी देखिए, नासा, पहले याद रखिएगा नासा का ये मिशन है, नासा का ये अंतरिक्ष यान है, ठीक है, पहला। दूसरा, स्पेस एक्स के फाल्कन हैवी रॉकेट से लॉन्च किया गया। दूसरा, उससे लॉन्च स्पेस एक्स के फाल्कन से लॉन्च किया गया। कैनेडी डीप स्पेस से लॉन्च किया गया है, इतना काफ़ी है। अब देखो कि इसके अंदर इसमें है क्या कि पहली बार चंद्रमा के बाहर लेजर संचार का ये परीक्षण करेगा, ठीक है। अब इसमें इन्होंने साइकी करके सैटेलाइट है उसको लिया है, ये साइकी सैटेलाइट है, सॉरी सॉरी साइकी जो है ना वो क्षुद्र ग्रह है, एस्टेरॉयड है, तो वो एस्टेरॉयड को लिया गया है। और साइकी कुछ खास है, खास क्यों है कि नॉर्मली आप देखोगे कि इस तरह के जो एस्टेरॉयड होते हैं उसमें बर्फ बहुत अधिक होता है, और बर्फ अगर बहुत अधिक नहीं है तो उसके अंदर चट्टान होगा, पत्थर बहुत अधिक होगा। लेकिन साइकी और उसके आसपास के कुछ सैटेलाइट हैं जिसके अंदर सबसे अधिक मात्रा में मेटल है, धातु है, तो इसमें धातु अधिक है, ये कुछ अलग खास है, इसी के कारण साइकी को वहाँ पे लॉन्च किया गया है। तो इस क्षुद्र ग्रह में जो साइकी है, साइकी एक एस्टेरॉयड है, याद रखिएगा, साइकी एक एस्टेरॉयड है, उसके लिए जो मिशन लॉन्च किया गया उसको साइकी मिशन कह रहे हैं। और ये क्षुद्र ग्रह के अंदर चट्टान और बर्फ से के तुलना में जो धातु है, मेटल है, वो अधिक है, तो इसके कारण ये खास है। और आपको पता है जब एस्टेरॉयड है यानी क्षुद्र ग्रह है तो वो मार्स और जुपिटर के बीच में ही घूमेगा, तो मार्स, मंगल और बृहस्पति के बीच में ही वो मूव कर रहा है। और इस तरह के माने साइकी कैटेगरी में ये सोलहवां साइकी सैटेलाइट, साइकी उपग्रह है, क्षुद्र ग्रह है, एस्टेरॉयड है। तो इसको इसीलिए इसको वहाँ पे लॉन्च किया गया कि जाके भैया पता करो। और 2020 ये अभी लॉन्च किया गया है, समझ में आ रहा है, 2029 को ये पहुंचेगा, तो, तो पहुंचने ही में अभी इसको लगना है बहुत समय, तो 2029 तक इसको पहुंचना ही है। ये पहला ऐसा मिशन है जो इस तरह के धातु वाले क्षुद्र ग्रह का अध्ययन करेगा। तो ये है साइकी। इसके अंदर एक टेक्नोलॉजी का यूज किया गया है जिसका नाम है D S O C, deep space optical communication. इसका प्रयोग किया गया है ताकि बेहतर तरीके से हम चंद्रमा के बाहर भी जो लेजर का परीक्षण है वो ईजिली कर सके और कनेक्शन बना रहे। तो ये सारे फैक्ट्स अभी से रिलेटेड है, फिर आगे के फैक्ट्स को हम लोग आगे देखेंगे। तो आई थिंक क्लियर हो गया होगा सब कुछ। चलिए मिलते हैं अगले क्लास में।